हेलो दोस्तों, आप सभी को पता है कि आज के डेट पर स्मार्ट वॉच कितने ज़्यादा ट्रेंड पर है। अगर आप भी कोई अच्छा सा ब्लूटूथ कॉलिंग वाला स्मार्ट वॉच ढूंढ रहे तो ये वीडियो आप सभी के लिए है। हमारे पास ऐसे दो बेहतरीन प्रोडक्ट है जिनका हम डिटेल कंपैरिजन करेंगे और एंड में आप लोगों के साथ शेयर करेंगे कि कौन सा वाला प्रोडक्ट आपको लेना चाहिए। तो गाइस, दोनों प्रोडक्ट मेरे पास कुछ दिनों से है, मैं दोनों प्रोडक्ट को यूज़ कर रहा हूँ, तो अपने एक्सपीरियंस के बेस पर आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। तो चलिए वीडियो को हम फटाफट शुरू करते हैं। तो ये है हमारे पास दो प्रोडक्ट, एक है बोल्ट का रोवर और नॉइस का colour fit icon Buzz. Build quality के बारे में अगर बात करूँ तो हमें बोल्ट रोवर में देखने को मिलता है प्रॉपर मेटेलिक बॉडी और नीचे प्लास्टिक का फ्रेम और नीचे सेंसर भी लगा हुआ है। और नॉइस के बारे में अगर बात करूँ तो इसमें भी हमें सेम मेटेलिक बॉडी देखने को मिलता है और नीचे की तरफ हमें प्लास्टिक का फ्रेम देखने को मिलता है। दोनों के डिज़ाइन के बारे में अगर बात करूँ तो हमें बोल्ट में थोड़ा बल्कि वाला थोड़ा मोटा देखने को मिलता है और नॉइस में हमें थोड़ा स्लिम बॉडी देखने को मिलता है। और गाइस, ये अपना अपना पर्सपेक्टिव है कि कौन सा वाला इस डिज़ाइन लोगों को अच्छा लगता है, किसी को राउंड अच्छा लगता है, किसी को स्क्वायर वाला अच्छा लगता है। गाइस, मेरे अगर बताऊँ तो मुझे दोनों प्रोडक्ट मतलब दोनों डिज़ाइन मेरे को अच्छा लगता है कि मेरा ऐसा कुछ नहीं है कि स्क्वायर वाला अच्छा लगता है या फिर राउंड वाला अच्छा लगता है। ये गाइस अपना अपना चॉइस होता है। डिस्प्ले के अगर बात करूँ तो बोल्ट रोवर में हमें देखने को मिलता है 1.3 इंच का एमोलेड डिस्प्ले और नॉइस के बारे में अगर बात करूँ तो हमें देखने को मिलता है 1.69 का टीएफटी डिस्प्ले। अगर दोनों को कंपैरिजन करें तो हमें नॉइस में ज़्यादा बड़ा स्क्रीन देखने को मिलता है, बट इसका एक एडवांटेज है, इसमें हमें एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है जिसका कलर एक्यूरेसी और कंट्रास्ट काफ़ी अच्छा है इससे। और इसका भी नो डाउट इतना ख़राब नहीं है, इसका भी कलर एक्यूरेसी काफ़ी बढ़िया आता है टीएफटी डिस्प्ले होने के बाद भी। फीचर्स के बारे में अगर बात करूँ तो दोनों में हमें ऑलमोस्ट बेसिक फीचर्स सारे ही मिल जाते हैं, ब्लूटूथ कॉलिंग वगैरह सब कुछ हमें प्रॉपर मिल जाता है। बट इसमें एक फीचर्स मुझे ज़्यादा लगा वो है हमें इस, इसके अंदर म्यूज़िक प्ले कर सकते हैं, गाने भी सुन सकते हैं, हम एंड में सुनाएंगे भी आप सभी को। वाटर सर्टिफिकेशन के बारे में अगर बात करूँ तो हमें बोल्ट रोवर में I P sixty eight का सर्टिफिकेशन देखने को मिलता है, बट नॉइस में हमें देखने को मिलता है I P sixty seven में। गाइस, इसमें हमें बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिलता है बोल्ट रोवर में, क्योंकि I P sixty eight rough use करने के लिए, मतलब डेली लाइफ में यूज़ करने के लिए काफ़ी बेहतर होता है I P sixty seven से। तो मैं इसके पर्पस अगर आपका यूजेस ज़्यादा है, आप पानी वगैरह में ज़्यादा ले जाते हो या फिर आपका डस्ट एरिया में अगर आपका ज़्यादा वर्क रहता है तो आप इसको लेना प्रेफर करो, ज़्यादा आपके लिए बेहतर होगा, क्योंकि इसमें आपको I P sixty eight का वाटर सर्टिफिकेशन देखने को मिलता है। स्पोर्ट्स मोड के बारे में अगर बात करूँ तो बोल्ट रोवर में हमें 100 प्लस स्पोर्ट्स मोड देखने को मिलता है और हमें नॉइस में देखने को मिलता है 9 sports mode only. Sports mode के बारे में बताऊँ तो बोल्ट रोवर काफ़ी आगे चला जाता है। वॉच फेसेस के बारे में अगर बात करूँ तो हमें बोल्ट रोवर में 150 प्लस वॉच फेसेस देखने को मिलता है और नॉइस में हमें देखने को मिलता है 100 प्लस वॉच फेसेस। तो यहाँ पे भी हमें बोल्ट रोवर में वॉच फेसेस ज़्यादा देखने को मिलता है।
और अगर एक्यूरेसी के बारे में बात करूँ तो आजकल स्मार्ट वॉच लोग काफ़ी हेल्थ के केयर करने के लिए भी लेते हैं। तो मैं दोनों प्रोडक्ट को कुछ दिनों से यूज़ कर रहा हूँ, मुझे काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेसी हमें बोल्ट रोवर में देखने को मिलता है अकॉर्डिंग टू नॉइस। नॉइस में थोड़ा ज़्यादा प्रॉब्लम हमें देखने को मिला है। यूआई और टच रिस्पॉन्स के बारे में बात करूँ तो काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस हमें देखने को मिलता है बोल्ट रोवर में। काफ़ी एकदम सॉफ्ट सा फीलिंग आता है और इसमें एमोलेड स्क्रीन है तो नो डाउट काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस और भी अच्छा हो जाता है। और अगर हम नॉइस के बारे में बात करें तो इसमें हमें थोड़ा सा बेसिक पुराना स्टाइल का इंटरफेस या यूआई कह लो आप देखने को मिलता है, तो थोड़ा सा मतलब लेगी टाइप मेरे को फील होता है बोल्ट रोवर से। बोल्ट रोवर का काफ़ी स्मूथ है यूआई और नॉइस का थोड़ा मतलब अटक अटक के चलता है, मुझे ऐसा फील होता है, मतलब इसका ज़्यादा अच्छा हमें लगा। बैटरी के बारे में अगर बात करूँ तो बोल्ट क्लेम करता है कि इसका टेन डेज़ का हमें बैटरी लाइफ देखने को मिलता है और नॉइस कहता है कि हमें इसमें सेवन डेज़ का बैटरी लाइफ देखने को मिलता है। बट रियल लाइफ में कैसे इसमें हमें सिक्स टू सेवन डेज़ का मिला है और नॉइस में फाइव टू सिक्स डेज़ का, और ब्लूटूथ कॉलिंग के साथ हमें अप टू टू डेज़ का बैटरी बैकअप देखने को मिलता है दोनों में। अब बढ़ते हैं दोनों के प्राइस के तरफ। अगर बोल्ट रोवर का करंट प्राइस देखें तो हमें टू ट्रिपल नाइन देखने को मिल रहा है और नॉइस का अगर बात करें तो हमें वन सेवन जीरो नाइन का प्राइस देखने को मिल रहा है। और गाइस बोल्ट रोवर में दो चीज़ें हमें एक्स्ट्रा देखने को मिलता है, जो हमें एक स्ट्रेप एक्स्ट्रा मिलता है और इसमें हम म्यूज़िक प्ले कर सकते हैं। एक बार इसके अंदर हम म्यूज़िक प्ले करके भी आपको दिखाते हैं। म्यूज़िक प्ले करते हैं इसके अंदर। अब हम
They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. Want you down, they wanna rise up. Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make it. Wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air.
अब बढ़ते हैं हम फाइनल पॉइंट की तरफ कि कौन सा वाला प्रोडक्ट आपको लेना चाहिए। तो गाइस दोनों प्रोडक्ट का अगर प्राइस का डिफरेंस देखें तो हमें थर्टीन हंड्रेड को देखने को मिलता है। अगर थर्टीन हंड्रेड आप ज़्यादा देंगे तो आपको एमुलेट डिस्प्ले देखने को मिलता है, आई पी सिक्सटी एट का वाटर सर्टिफिकेशन देखने को मिलता है और स्पीकर में गाने सुनने का मौका मिलता है। अगर आप थर्टीन हंड्रेड सेव करना चाहते हो तो आपके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन बन जाता है नॉइस। तो गाइस हम दोनों प्रोडक्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन पर डाल देंगे, वहाँ से भी डायरेक्टली आप परचेस कर सकते हो। अगर कोई भी सवाल है दोनों प्रोडक्ट को लेकर के तो कमेंट पे भी आप डाल सकते हो। तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस वगैरह देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हो। Thank you for watching, bye bye, take care.